Hello everyone, welcome to GDC eTutor. आज के इस वीडियो में हम नेचुरल कार्मिनेटिव एजेंट के अंडर असाफोइटिडा को डिस्कस करेंगे, जिसको हम हींग के नाम से भी जानते हैं। असाफोइटिडा को और कौन से नाम से जाना जाता है, उसका कौन सा पार्ट मेडिसिनली यूज किया जाता है, उसका बॉटनिकल नेम क्या है और उसको कौन से प्लेस में मेनली पाया जाता है, असाफोइटिडा का कल्टीवेशन एंड कलेक्शन कैसे किया जाता है, उसमें कौन सा स्पेसिफिक ऑर्डर होता है, टेस्ट होता है और उसमें कौन से ऐसे केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं जो कि हमें मेडिसिनली एंड कॉमर्शियली बेस पर यूज होगा। सो, इन सब बातों का हम डिटेल से डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। सो, असाफोइटिडा एक रेजिन कंटेनिंग ड्रग है। इसके सिनोनिम पे आते हैं तो इसको हम गम असाफोइटिडा और साथ ही साथ इसको हम डेविल्स डंग भी कहते हैं। डेविल्स डंग इसको इसीलिए कहा जाता है क्योंकि हमारे इंडियन कल्चर में हींग का यूज़ करते हैं हम, तो पूजा के टाइम में हींग का यूज़ करते हैं। ऐसा माना जाता है कि यह नेगेटिव एनर्जी को दूर करता है, इसीलिए इसको हम डेविल्स डंग भी कहते हैं। और इसका डेविल्स डंग कहने का एक और कारण है, इसमें एक पेनेट्रेटिंग सा एक्रिड टेस्ट हो, इसका ऑर्डर होता है, इसीलिए इसको हम डेविल्स डंग भी कहते हैं। अब इसके बायोलॉजिकल सोर्स पे आते हैं तो इस असाफोइटिडा है वो ओलियोगम रेजिन का मिक्सचर होता है। मीन्स ये volatile oil, gum and resin का एक मिक्सचर है और इसको हम ऑब्टेन करते हैं बाय इंसीजन। मीन्स इसको हम कट करेंगे इसके राइजोम और root part of Ferula foetida और फेरुला रुब्रिकैलिस पार्ट का हम क्या करेंगे, इंसीजन करेंगे और इसका जो फैमिली है वो है अम्बेलीफेरी। सो, इसके बायोलॉजिकल सोर्स के बाद इसके जियोग्राफिकल सोर्स पे आते हैं तो असाफोइटिडा को mainly Iran and Afghanistan area में मेनली इसका कल्टीवेशन किया जाता है। इंडिया में ओनली थ्री स्पीसीज इसका अवेलेबल है, जो कि जैसे कि कश्मीर में है, इसका फेरुला नार्टेक्स स्पीसीज है वो मेनली कश्मीर एरिया में पाया जाता है। अब इसके हम कल्टीवेशन कलेक्शन की ओर आते हैं। असाफोइटिडा का कल्टीवेशन मेनली अफगानिस्तान में होता है। अफगानिस्तान में जो कि रेजिन पार्ट होता है इसका असाफोइटिडा का, वो ऑब्टेन करते हैं हम उसका रूट और राइजोम पार्ट से। रूट और राइजोम पार्ट है जो कि मेनली कैरोट शेप का हमें दिखाई देता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये असाफोइटिडा का रूट और राइजोम पार्ट होता है जो कि हमें मेनली इसके इंसीजन से रेजिन ऑब्टेन होता है। इसका जो रेजिन है, जो प्लांट होता है फोर से फाइव ईयर वाले प्लांट से ही रेजिन हमें मेनली ऑब्टेन होता है, जिसका डायमीटर 12 टू 15 सेंटीमीटर का होता है।
इसके रेजिन को ऑब्टेन करने के लिए मार्च से अप्रैल मंथ के बीच में जब इसका फ्लावरिंग होने वाला रहेगा, जस्ट बिफोर फ्लावरिंग क्या करेंगे, इसका जो रूट पार्ट रहेगा, just above the root part, इसका जो क्राउन रहता है वहां से हम इसको कट कर लेंगे। ओके, कट करेंगे तो इसका क्या होता है, मिल्की जूस ऑब्टेन होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो इस प्रकार से इसमें मिल्की जूस ऑब्टेन होगा जो कि कुछ ही देर में कॉग्युलेटिंग होने लगता है। कॉग्युलेटिंग इसका स्टार्ट हो जाता है कुछ ही देर में। अब इसका जो रेजिन है उसको हम कंटामिनेशन से बचाने के लिए इसमें क्या करेंगे, लीव्स और ब्रांचेस से एक डोम शेप्ड का इसमें क्या बनाएंगे, डिवाइस बनाएंगे, जिससे कि उसका जो कंटामिनेशन है वो प्रिवेंट हो सके और ये अच्छे से इसमें कोई कंटामिनेशन ना रहे। Then उसके कुछ दिन बाद इसका जो क्या करेंगे, जो कॉग्युलेटेड मैटर रहेगा उसको स्क्रैप्ड ऑफ कर लेंगे, मीन्स इसको हम बाहर निकाल लेंगे और उसमें एक फ्रेश कट करेंगे। फ्रेश कट इसीलिए करेंगे क्योंकि हमें इससे और एक्सयूडेट ऑब्टेन होगा और जो रेजिन मटेरियल है वो हमें ऑब्टेन होगा, इसीलिए इसका हम फ्रेश कट करेंगे। Then ये वाला जो प्रोसेस है वो हम कंटिन्यू करते रहेंगे थ्री मंथ तक, जब तक इससे जो हमारा जो रेजिन है वो ऑब्टेन होते रहेगा तब तक ये हमें प्रोसेस करते रहेंगे। Then उसके बाद इसका जो हम कलेक्शन कर लेंगे, कलेक्शन करेंगे और उसके बाद उसको हल्का सा ड्राई करेंगे। Then उसके बाद सुटेबल कंटेनर में इसको हम क्या करेंगे, पैकेज कर लेंगे। सो, ये था हमारा सिंपल सा cultivation method of asafoetida. Asafoetida के मैक्रोस्कोपिकल कैरेक्टर्स पे आते हैं, जिसको ऑर्गेनोलेप्टिक कैरेक्टर्स भी कहते हैं। सबसे पहले इसके कलर को देखते हैं तो इसका कलर होता है येलोइश वाइट कलर का होता है, जो कि फाइनली चेंज हो जाता है रेडिश ब्राउन कलर में। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रेडिश ब्राउन कलर का इसका जो मासेस है वो होता है। इसके बाद इसके ऑर्डर में आते हैं तो इसका odour intense, persistent and penetrating eligious इसका ऑर्डर होता है। एलिजियस वर्ड को आप याद रखेंगे, जिस किसी भी प्लांट में जो एलिसिन प्रेजेंट होता है, जैसे कि गार्लिक, इसमें उसको हम एलिजियस टेस्ट और ऑर्डर कहते हैं। Alliinase taste means garlic like इसमें ऑर्डर होगा। और इसके टेस्ट में आएंगे तो इसका टेस्ट होता है बिटर एंड एलिजियस। यहाँ पे भी एलिजियस वर्ड यूज हो रहा है, मीन्स इसका जो टेस्ट है वो भी हल्का सा गार्लिक लाइक इसका टेस्ट होगा। और इसमें एक एक्रिड टेस्ट भी होता है, मीन्स इसमें कस्सा सा इसका टेस्ट होता है। अब इसके शेप में आएंगे तो जो असाफोइटिडा है वो दो शेप पे हमें ऑब्टेन होता है। एक शेप को हम टीयर्स कहते हैं और दूसरा शेप होता है जिसको हम मासेस कहते हैं। जो इसका टीयर शेप होता है वो मेनली राउंडेड होता है और फ्लैटेंड होता है शेप में। अब असाफोइटिडा के मैक्रोस्कोपिकल कैरेक्टर के बाद इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट में आते हैं।
Asafoetida के केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट में आते हैं, देखते हैं उसमें कौन से ऐसे केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट हैं जो कि इसके ऑर्डर, इसके टेस्ट और इसके यूजेस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। सो, असाफोइटिडा में resin, gum and volatile oil present होता है। हमने पहले ही देखा था असाफोइटिडा ओलियोगम रेजिन का मिक्सचर है, मीन्स इसमें कुछ अमाउंट कुछ अमाउंट में volatile oil, gum and resin है जो कि प्रेजेंट होता है। इसका जो मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है वो है असारेजिनोटिनॉल, जो कि एक फिनोलिक कंपाउंड होता है और ये कहीं कहीं फ्री फॉर्म में भी होता है एंड कहीं कंपाउंड फॉर्म में भी होता है फेरोलिक एसिड के साथ। यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा कि असाफोइटिडा में अम्बेलीफेरॉन है जो कि फ्री फॉर्म में नहीं होता। अम्बेलीफेरॉन है जो कि ऑब्टेन होता है फेरुलिक एसिड का जब हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ इसका ट्रीटमेंट करेंगे। हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ ट्रीटमेंट करने से ये बना लेता है अम्बेलिक एसिड। अम्बेलिक एसिड से जब इसका वाटर लॉस होता है, यहाँ पे जब अम्बेलिक एसिड का वाटर लॉस होगा तब ये बनाएगा अम्बेलीफेरॉन। सो, यहाँ पे जो असाफोइटिडा है वो फ्री फॉर्म में नहीं होता, ये इसका एक डिस्टिंग्विश फीचर है असाफोइटिडा का, जिसको आप याद रखेंगे, जो कि ऑब्टेन होता है फेरोलिक एसिड का HCl के साथ ट्रीटमेंट करेंगे, देन ये कन्वर्ट हो जाएगा अम्बेलिक एसिड में, देन उसके बाद वाटर लॉस होने के बाद ये अम्बेलीफेरॉन जो है वो बनाता है। अब इसके ऑयल में आते हैं तो असाफोइटिडा का जो ऑयल है वो हमें इसके ओलियोगम रेजिन का जब हम स्टीम डिस्टिलेशन प्रोसेस यूज करते हैं तब हमें ऑब्टेन होता है। एंड असाफोइटिडा का जो ऑयल है उसका जो मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है वो है सेकेंडरी ब्यूटिल प्रोपिल डाइसल्फाइड है, जो कि इसमें मेनली प्रेजेंट होता है। अब इसके स्पेसिफिक ऑर्डर में आते हैं, जो इसको हमने पहले ही देखा था, इसमें एक एक एलिजियस और एक एक्रिड सा इसमें ऑर्डर होता है, पेनेट्रेटिंग इसमें ऑर्डर होता है, जो कि मेनली इसके सल्फर कंपाउंड के कारण रिस्पॉन्सिबल होता है। अब इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट के बाद इसके यूजेस में आते हैं, तो हम इसको यूज़ करते हैं एज अ कार्मिनेटिव एजेंट। हींग का यूज़ हम एज अ कार्मिनेटिव एजेंट की तरह करते हैं, क्योंकि ये क्या करता है, स्टमक में जब गैस बनते रहता है उसको प्रिवेंट करता है, या गैस बन चुका है स्टमक में तब उसको एक्सपेल आउट करता है ईजिली, इसीलिए इसको हम कार्मिनेटिव एजेंट की तरह यूज़ करते हैं। साथ ही साथ इसका कहीं कहीं पे नर्वाइन स्टिमुलेंट की तरह भी यूज़ किया जाता है। ये कहीं कहीं पे नर्वस सिस्टम के डिसीज में भी यूज़ होता है और साथ ही साथ इसका इंटेस्टाइनल फ्लैटुलेंस में भी करते हैं। फ्लैटुलेंस का मतलब होता है ये एक ऐसा कंडीशन है जिसमें स्टमक में जब गैस बन जाता है तब एक तब स्टमक में एक ऐठन सा प्रोड्यूस होता है और हमें पेन का फीलिंग होता है। इस फीलिंग से हमें रिलीफ के लिए हम इसका हींग का यूज़ करते हैं और एज अ फ्लेवरिंग एजेंट की तरह भी यूज़ करते हैं। स्पाइक्स है, पिकल्स है, इन सब में जो असाफोइटिडा है उसका यूज़ हम फ्लेवरिंग एजेंट की तरह भी करते हैं। So this is all about asafoetida. इसके नेक्स्ट वीडियो में हम रिमेनिंग कार्मिनेटिव एजेंट के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you.